इस श्लोक को समझेंगे। भगवान कह रहे हैं न अहम प्रकाशः सर्वस्य, मैं सबके लिए प्रकाशित नहीं होता हूँ। हम्म भगवान क्या कह रहे हैं? मैं सबके लिए प्रकाशित नहीं हो रहा हूँ होता हूँ। है? मतलब वे मनुष्य की लीला कर रहे हैं तो अपने को प्रकाशित करते हैं मनुष्य के रूप में, तो वो तो सबको प्रकाशित करते हैं मनुष्य के रूप में, लेकिन असली रूप में अपने को प्रकाशित नहीं करते। असली रूप में वो कौन है? अजन्मा है, अविनाशी है। ये मनुष्य के रूप में अपने को प्रकाशित करते हैं कि जन्म लिया, देवकी माता है, पिता वसुदेव हैं, हैं और पले हैं, नंद के घर में पले हैं, ब्रजवासियों के साथ पले हैं। तो ये जो है अपना जो मनुष्य जो रूप है अपना मनुष्य के रूप में अपने को प्रकाशित करते हैं, लेकिन अपने को प्रकाशित नहीं करते, सबको अपने अपने बारे में प्रकाशित नहीं करते कि वे कौन हैं, अजन अजन्मा अविनाशी हैं, अपने को प्रकाशित नहीं करते हैं। योग माया समावृता, योग माया से अपने को मैं ढक लेता हूँ, योग माया से ढक लेता हूँ, है ना। तो भगवान की जो योग माया है तो उससे ज्ञान को ढक देते हैं भगवान, अपने भक्तों के ज्ञान को ढक देते हैं, अपने भक्तों के ज्ञान को ढक देते हैं, तो उनके भक्त भी नहीं जान पाते भगवान को। जो ब्रजवासी हैं वो भी नहीं जान पाते भगवान को, है? और वे आ, उनसे प्रेम करते हैं, इसलिए ज़्यादा प्रेम करते हैं। जो ब्रजवासी हैं वे भगवान को नहीं पहचान पाते कि भगवान है, और एक बालक अपना मित्र या अपना पुत्र के रूप में और ज़्यादा प्रेम करते हैं कृष्ण से, है ना। तो क्योंकि योग माया से उनका ज्ञान को भगवान ढक देते हैं, है ना। लेकिन फिर भगवान के मूढ़ो अयम ना अभिजानत, जो मूढ़ है वो नहीं जान पाता मुझे। जहाँ मूढ़ है उनको नहीं कह रहे भगवान ब्रजवासियों को, क्योंकि उनका तो जो है ज्ञान ढकने से वे और प्रेम करते हैं कृष्ण से, तो वो मूढ़ नहीं है, वो मूढ़ नहीं है। लेकिन वे मूढ़ है इसलिए कृष्ण की शरण में नहीं आते कि वे समझते हैं कि कृष्ण मनुष्य हैं। ना तो कृष्ण से प्रेम करते हैं और ना कृष्ण की शरण में आते हैं।
मूढ़ोयम नाभिजानाति लोको मामजमव्ययम, कि मैं अजन्मा हूँ, अविनाशा हूँ, अविनाशी हूँ, ये नहीं वो जान पाते, है ना। अब हम सुनेंगे प्रभुपाद तात्पर्य में क्या लिखते हैं। श्रील प्रभुपाद की जय। ये तर्क दिया जा सकता है कि जब कृष्ण इस पृथ्वी पर विद्यमान थे और सबों के लिए दृश्य थे, तो अब वे सबों के समक्ष क्यों नहीं प्रकट होते, है ना। तो सबको उस समय तो दर्शन दे ही रहे थे। हाँ, यहाँ प्रभुपाद एक दूसरा भी अर्थ निकाल रहे हैं कि कृष्ण उस समय जब अपनी लीला कर रहे थे तो सबको दिखाई पड़ रहे थे, कोई माने ये भगवान है या कोई ना माने भगवान है, सबको दिखाई पड़ रहे थे, है ना। लेकिन अब तो अब वे सबों के समक्ष क्यों नहीं प्रकट होते, या अब क्यों नहीं प्रकट होते हैं? क्योंकि उस समय वो आए थे इस पृथ्वी पर, कोई जाने या ना जाने, इन सबको दिखाई पड़ रहे थे, अपने को प्रकाशित किया था उन्होंने, है ना। लेकिन अब क्यों नहीं प्रकट होते? किंतु वास्तव में वे हर एक के समक्ष प्रकट नहीं थे। हाँ, उस समय भी नहीं प्रकट थे। हाँ, वो तो वही बात आ गई, उस समय वे असली रूप में प्रकट नहीं थे, हर कोई उनको पहचान नहीं पाया। जब कृष्ण विद्यमान थे तो उन्हें भगवान रूप में समझने वाले व्यक्ति थोड़े ही थे। जब कुरुसभा में शिशुपाल ने कृष्ण के सभाध्यक्ष चुने जाने का विरोध किया तो भीष्म ने कृष्ण के नाम का समर्थन किया और उन्हें परमेश्वर घोषित किया है। तो राजसूय यज्ञ, जब युधिष्ठिर महाराज का राजसूय यज्ञ हो रहा था तो समय बड़े बड़े ऋषि लोग आए थे, देवता लोग भी थे। तो वहां पर विचार किया जाता है अग्र पूजा किसकी हो, और कृष्ण अपने को मनुष्य के रूप में प्रकट कर रहे हैं। तो कृष्ण दावा नहीं करते हैं कि मैं परमेश्वर हूँ। यहाँ गीता में अर्जुन को जो बता रहे हैं तो बड़ा रहस्य बता रहे हैं, बहुत रहस्य है, क्योंकि मनुष्य की लीला में वो दावा नहीं करते हैं कि मैं सर्वोच्च हूँ, है ना। लेकिन उस समय भीष्म जी ने जो है कृष्ण को सर्वोच्च बताया कि ये कृष्ण सर्वोच्च हैं। और भीष्म जी की बात से आ, सब लोगों ने जो है मतलब कृष्ण की अग्र पूजा की। बल्कि भीष्म जी भी नहीं बताया, भीष्म जी भी नहीं बता रहे थे। क्यों? क्योंकि भीष्म जी भी सोच रहे थे कि कृष्ण अगर नहीं बताना चाहते, अपने को छिपाना चाहते तो मैं बताऊं या ना बताऊं। तो भीष्म जी भी नहीं बता रहे। लेकिन किसने बताया? सहदेव ने बताया। सहदेव सबसे छोटे, पांडवों में सबसे छोटे सहदेव, जो सबसे जो छोटा व्यक्ति है वो बता रहा है। और उसकी बात से फिर सब लोगों ने कहा, क्योंकि सब लोगों के दिमाग में तो यही था कि बोलें, लेकिन बोल नहीं पा रहे थे, हाँ, कि कृष्ण की क्या इच्छा है, कृष्ण चाहते हैं कि उनको प्रकाशित किया जाए या ना किया जाए। लेकिन जब सहदेव ने कहा तो सब लोग बोल पड़े। तो शिशुपाल को जो है हाँ, एक अवसर मिला मिल गया ये बोलने का कि देखो छोटे बच्चे ने बोला तो सबका दिमाग खराब हो गया। तो शिशुपाल को जो है एक ये बिंदु मिला हाँ, उठाने का कि एक छोटा बच्चा जो है जब बोलता है कुछ और गलत बात बोलता है तो सब लोग जो है उसके पक्ष में हो गए, सबका दिमाग खराब हो गया, क्या हो गया ये, है ना। तो शिशुपाल ने ये बात उठाई कि कृष्ण की अग्र पूजा क्यों होनी चाहिए, कृष्ण तो मनुष्य हैं, कृष्ण में है कोई भी गुण नहीं है, यहाँ तो बड़े बड़े देवता हैं, तो बड़े बड़े ऋषि हैं, बड़े बड़े तपस्वी हैं, ये हैं वो हैं, तो बहुत बात उठाई, है ना। उस समय भीष्म जी ने फिर हाँ कृष्ण का समर्थन किया, भीष्म जी ने समर्थन किया। तो यहाँ प्रभुपाद लिखते हैं कि भीष्म ने कृष्ण के नाम का समर्थन किया, उन्हें परमेश्वर घोषित किया। इसी प्रकार पांडव तथा कुछ अन्य लोग उन्हें परमेश्वर के रूप में जानते थे, किंतु सभी ऐसे नहीं थे। अब भक्तों तथा सामान्य व्यक्ति के लिए वे प्रकट नहीं थे। इसीलिए भगवद गीता में कृष्ण कहते हैं कि उनके विशुद्ध भक्तों के अतिरिक्त अन्य सारे लोग उन्हें अपनी तरह समझते हैं। हाँ, तो भगवान स्वयं अपने को प्रकट नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि अठारहवें अध्याय में भगवान क्या कहते हैं, हाँ, भक्तिया माम अभिजानाति या वान यस्यास्मि तत्वतः, कि भक्ति के द्वारा ही मुझे कोई तत्व से जान पाता है, है ना। तो भक्तों को भगवान जो है प्रकट करते हैं, और जो और ऊंचे भक्त हैं उनको भगवान योग माया से ढक देते हैं, लेकिन वो और ऊंची स्थिति है कि वे भगवान को आ, अपना पित अपना पुत्र या अपना मित्र मानते हैं, तो वो तो और ऊंची स्थिति है, तो उसकी तो बात ही नहीं है। यहाँ तो उनकी बात की जा रही है जो आ, कृष्ण से प्रेम नहीं करते हैं, लेकिन आ, वे कृष्ण को जो है भगवान नहीं समझ पाते, है ना। आगे प्रभुपाद लिखते हैं, हम्म इसीलिए भगवद गीता में कृष्ण कहते हैं कि उनके विशुद्ध भक्तों की तरह अन्य सारे लोग उन्हें अपनी तरह समझते हैं। वे अपने भक्तों के समक्ष ही आनंद के आगार के रूप में प्रकट होते थे, किंतु अन्यों के लिए, अल्पज्ञ भक्तों के लिए वे अपनी अंतरंगा शक्ति से आच्छादित रहते थे। श्रीमद् भागवत में एक आठ उन्नीस कुंती ने अपनी प्रार्थना में कहा है कि भगवान योग माया के आवरण से आवृत हैं, अतः सामान्य लोग उन्हें समझ नहीं पाते। हाँ, माया जमनिगाच्छन्नम प्रज्ञा धोक्षजम अव्ययम न लक्ष्य से मूढ़ दशा नटो नाट्य धरो यथा। कुंती महारानी ये कहते हैं कि माया के पर्दे में आप अपने को छिपा लेते हैं, और जैसे नट है वो जब नाट्य धारण करता है, यानी नाटक करता है, तो कोई पहचान नहीं पाता है कि ये कौन है, है? तो जब नाटक में कोई पात्र अपना वेश बनाता है, किसी प्रकार का वेश बनाता है, तो लोग नहीं पहचान पाते कि ये कौन है। तो इसी प्रकार से भगवान भी जो है अपना पूरी तरह से मनुष्य की मनुष्य का अभिनय करते हैं और कोई नहीं पहचान सकता हाँ कि ये भगवान है, परमेश्वर है। तो ये जो है कुंती महारानी ने कहा कि योग माया के आवरण से आवृत हैं, अतः सामान्य लोग उन्हें समझ नहीं पाते। ईशोपनिषद में मंत्र पंद्रह भी इस योग माया आवरण की पुष्टि हुई है, जिसमें भक्त प्रार्थना करता है। हाँ, ये मंत्र है ईशोपनिषद का। हिरण्मयेन पात्रेण सत्यस्यापि हितं मुखम तत्त्वं पूषन्न पावृणु सतधर्माय दृष्टये। हे भगवान, आप समग्र ब्रह्मांड के पालक हैं और आपकी भक्ति सर्वोच्च धर्म है। अतः मेरी प्रार्थना है कि आप मेरा भी पालन करें। आपका दिव्य रूप योग माया से आवृत है, ब्रह्म ज्योति आपके अंतरंगा शक्ति का आवरण है। कृपया इस तेज को हटा लें, क्योंकि आपके सच्चिदानंद विग्रह के दर्शन में बाधक है। ये मंत्र जो है उपनिषद का है, और इस मंत्र में भक्त ने क्या प्रार्थना की है कि आप अपने को छिपाए हैं किसमें? आ, प्रकाश के अंदर छिपाए हैं। आपने अपने को प्रकाश के अंदर छिपाया हुआ है। तो जो बड़े तपस्वी लोग होते हैं उनको परम सत्य का दर्शन आ, ज्योति के रूप में होता है, प्रकाश के रूप में होता है। अगर वो बड़ी तपस्या करते हैं और परम सत्य को जानना चाहते हैं लेकिन भक्ति नहीं है, तो उनको परम सत्य का दर्शन किस रूप में होता है? प्रकाश के रूप में होता है। तो प्रकाश के में भी भगवान अपने को छिपाए हैं, हैं? आप अपने को छिपाना चाहते हैं तो अंधकार में छिपाते हैं, प्रकाश में तो आप नहीं छिपा सकते अपने को। लेकिन भगवान हाँ अपने को प्रकाश में छिपाते हैं। इतना प्रकाश होता है भगवान का कि आप भगवान का रूप नहीं देख सकते, भगवान का दर्शन नहीं कर सकते उस प्रकाश में, है ना। तो वो लोग क्या कहते हैं कि ईश्वर प्रकाश है, ईश्वर प्रकाश है। वो जो है हाँ God is light, light is God, यही बोलते हैं। लेकिन उस लाइट के अंदर भगवान ने अपना रूप को छिपाया हुआ है, और वो रूप जो है केवल भक्तों को ही दिखाई देगा, अब भक्तों को नहीं दिखाई देगा। तो जो बहुत तपस्या करते हैं, ये भक्ति नहीं है, तो तपस्या के बल पर वो भगवान के प्रकाश को देख सकते हैं, लेकिन भक्ति के बिना भगवान उस प्रकाश के अंदर भगवान का रूप नहीं देख सकते। प्रकाश के अंदर भगवान का रूप है कैसे? मेघ श्याम, हाँ, मेघ के समान श्यामल वर्ण वाले भगवान हैं, पीत वस्त्र धारण किए हुए हैं, हाँ, दो भुजाएं हैं, बंसी धारण किए हैं। तो ये जो भगवान का रूप है वो उस प्रकाश के अंदर नहीं दिखाई नहीं दिखाई देता जब तक भक्ति ना हो। तो जो भक्त है वो प्रार्थना करता है आप प्रकाश के आवरण को हटा लीजिए, क्योंकि मुझे आपके दर्शन में बाधा पड़ती है प्रकाश के कारण। तो जो भक्त है वो हाँ, जानता है कि भगवान ने अपने को छिपाया हुआ है प्रकाश के अंदर, आप हटाइए, इस प्रकाश को हटाइए, मुझे अपना दर्शन दीजिए। तो भक्तों को जो है इतना रहस्य पता चलता है कि प्रकाश जो है परम सत्य नहीं है, परम सत्य का जो है एक रूप है, इस प्रकाश के अंदर है। आप प्रकाश को हटाइए, मुझे आपका रूप देखना है, है? तो वो मंत्र है हिरण्मयेन पात्रेण सत्यस्यापिहितं मुखम, कि सत्य का मुख जो है आ, सोने के पात्र से ढका हुआ है, सोने जैसे प्रकाश से ढका हुआ है। तत्तम पोषण न पावृणु, हाँ हाँ, तो हे प्रभु इसको हटा दीजिए, सत्य धर्माय दृष्टये, क्योंकि जो सत्य का पालन करें और धर्म का पालन करें, धर्म का मतलब भक्ति, जो भक्त सत्य आपकी सच्ची भक्ति का पालन करे तो उसको आप अपना दर्शन दीजिए। तो ये अधिकार है भक्त को, ये कहने का अधिकार है कि आप मुझे दर्शन दीजिए, आपका जो है प्रकाश बाधा डालता है, आपका दर्शन, हाँ, आपके दर्शन में बाधा डालता है ये प्रकाश। तो भक्त कहता है, है ना। तो ये है ना, भगवान अपने दिव्य सच्चिदानंद रूप में ब्रह्म ज्योति की अंतरंगा शक्ति से आवृत हैं, जिसके फलस्वरूप अल्पज्ञानी निर्विशेषवादी परमेश्वर को नहीं देख पाते। तो उनका ज्ञान अल्प है, इसलिए वे क्या कहते हैं कि भगवान निराकार हैं। उनका ज्ञान जो है कम है, तो कम ज्ञान, अल्प ज्ञान के कारण वे भगवान को क्या कहते हैं कि इतने ही भगवान इतना ही है, कितना प्रकाश, बस यही है और कुछ नहीं।
निर्विशेषवादी नहीं, परमेश्वर को नहीं देख पाते। आगे श्रीमद् भागवत में भी दस चौदह सात ब्रह्मा द्वारा की गई ये स्तुति है। हे भगवान, हे परमात्मा, हे समस्त रहस्यों के स्वामी, संसार में ऐसा कौन है जो आपकी शक्ति तथा लीलाओं का अनुमान लगा सके। आप सदैव अपनी अंतरंगा शक्ति का विस्तार करते रहते हैं, अतः कोई भी आपको नहीं समझ सकता। विज्ञानी तथा विद्वान भले ही भौतिक जगत के परमाणु संरचना का या कि विभिन्न ग्रहों का अन्वेषण कर लें, किंतु अपने समक्ष आपके विद्यमान होते हुए भी वे आपकी शक्ति की गणना करने में असमर्थ हैं। भगवान कृष्ण न केवल अजन्मा है, अपितु अव्यय भी हैं। वे सच्चिदानंद रूप हैं और उनकी शक्तियाँ अव्यय हैं। यहाँ प्रभुपाद का तात्पर्य समाप्त हुआ है ना। तो यहाँ भगवान क्या कह रहे हैं कि भगवान का ये जो रूप है ये ऐसा रूप नहीं है जैसे हम लोगों के रूप हैं। हम लोगों का शरीर कैसा होता है, जन्म लेता है, जन्म होता है और नष्ट होता है। हमारा शरीर जो है जन्म लेता है और नष्ट होता है हमारा शरीर, है ना। तो अल्पज्ञानी की जो बुद्धि है वो इससे आगे जाती ही नहीं है कि ऐसा भी कोई रूप हो सकता है जिसका जन्म ना हो और ना मरण हो। जब कभी कभी वो सोचते हैं कि ठीक है भगवान का जन्म तो नहीं होता है लेकिन मरण हो जाता है। जन्म तो नहीं हुआ था उनका लेकिन मृत्यु हो सकती है। भगवान में जन्म और मृत्यु नहीं है और रूप है। तो उनके दिमाग में यही विचार रहता है कि अगर भगवान का जन्म नहीं है और मरण नहीं है तो इसका मतलब निराकार, कोई रूप नहीं है। लेकिन जब भगवान कहते हैं कि मेरा जन्म नहीं है, मेरा मरण नहीं है, तो अपने रूप के लिए कह रहे हैं कि मेरा रूप ऐसा है। निराकार के लिए जन्म मरण की बात ही कहाँ से आती है? अगर कोई रूप ही नहीं है तो जन्म और मरण की बात ही कहाँ से आती है? जब भगवान कहते हैं कि मेरा जन्म नहीं है, मेरा मरण नहीं है, तो इसका मतलब है कि अपने रूप की बात कर रहे हैं कि मेरा रूप है ऐसा, है ना। अब इस विषय में श्री भगवान ने कहा में काफ़ी चर्चा हुई है, तो कुछ मैं आ, इसमें से पढ़ के सुनाऊंगा, आप लोग ध्यान से सुनें।
ये बात समझने की है कि श्री कृष्ण अपने भक्तों के द्वारा मित्र के रूप में अथवा पुत्र के रूप में अथवा पति के रूप में स्नेह प्राप्त करने के लिए उनके ज्ञान को ढक देते हैं। अपने भक्तों के ज्ञान को ढकते हैं। क्यों? उनका स्नेह प्राप्त पाने के लिए। किस रूप में? मित्र के रूप में या पति के रूप में या पुत्र के रूप में स्नेह पाने के लिए उनके ज्ञान को ढक देते हैं कि वे श्री कृष्ण को परमेश्वर के रूप में ना समझकर अपना मित्र अथवा पुत्र अथवा पति समझने लगते हैं। परंतु ये अज्ञान की स्थिति नहीं है। इसको नहीं भगवान ने कहा कि अज्ञान है, अज्ञान की स्थिति नहीं है। ये स्थिति अत्यंत उन्नत मानी जाती है, क्योंकि योग माया के द्वारा उनका ज्ञान ढकने के कारण वे भक्त श्री कृष्ण के निकट आ सकते हैं तथा अपने मित्र अथवा पुत्र के रूप में वे श्री कृष्ण की सेवा कर सकते हैं। परंतु समय समय पर श्री कृष्ण उन भक्तों को अपने ऐश्वर्य का प्रदर्शन करते रहते हैं। तो भक्तों के लिए जब भगवान आ, अपने को ढकते हैं तो वो आ, अज्ञान नहीं है, उनके ज्ञान को जरूर ढकते हैं, अज्ञान की स्थिति नहीं है। भागवत के दसम स्कंद के अंतर्गत अध्याय संख्या आठ में वर्णन आता है कि जिस समय श्री कृष्ण ने मिट्टी खाई और माता यशोदा से कहा कि उन्होंने मिट्टी नहीं खाई, तथा जिस समय माता यशोदा ने श्री कृष्ण का मुख खुलवा कर देखा उस समय उन्होंने श्री कृष्ण के मुख में संपूर्ण आकाश, पृथ्वी, पर्वत, समुद्र, द्वीप, अग्नि, सूर्य, चंद्रमा सब कुछ देखा। उस समय वे श्री कृष्ण को परमेश्वर मानकर श्री कृष्ण की शरण लेने का विचार करने लगी। माता यशोदा सोच रही कि मैं तो बहुत अन्याय कर रही हूँ कि मैं इनको अपना पुत्र मानती हूँ, ये तो भगवान है, परमेश्वर है, मैं इनकी शरण लूँ, विचार कर रही थी। ऐसी स्थिति में श्री कृष्ण ने सोचा कि यदि माता यशोदा को आ, श्री कृष्ण के तत्वों का ज्ञान हो जाएगा तो वे श्री कृष्ण के प्रति माता का स्नेह नहीं रखेंगे। अतः श्री कृष्ण ने माता यशोदा का वात्सल्य स्नेह प्राप्त करने के लिए अपनी योग माया के द्वारा माता के ज्ञान को ढक दिया। क्यों? क्योंकि उनको क्या चाहिए? माता का स्नेह चाहिए, है? तो इसलिए माता यशोदा का ज्ञान उन्होंने ढक दिया। भागवत दस आठ तैंतालीस में श्रील शुकदेव गोस्वामी कहते हैं कि माता यशोदा जिस समय श्री कृष्ण के तत्वों को समझ गईं, उस समय श्री कृष्ण ने अपनी वैष्णवी माया अर्थात योग माया इस प्रकार फैलाई कि माता यशोदा पुनः श्री कृष्ण को अपना पुत्र समझकर पुत्र स्नेह में डूब गई।
हम्म हाँ, तात्पर्य में प्रभुपाद लिखते हैं, यद्यपि माता यशोदा को समस्त जीवन दर्शन समझ में आ गया था, किंतु दूसरे क्षण वे योग माया के प्रभाव से स्नेहवश अभिभूत हो गईं। उन्होंने सोचा कि जब तक वे अपने पुत्र की देखरेख नहीं करेंगी तब तक वो सुरक्षित कैसे रहेगा। तो भगवान परमेश्वर है, ये माता कोई चिंता है, जब तक मैं नहीं पालन करूंगी तो मेरे पुत्र की रक्षा कैसे होगी। हाँ, अन्यथा ना सोच पाई वे, अन्यथा ना सोच पाई, अपना सारा सिद्धांत भूल गई। श्रील विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर ने इस विस्मृति को योग माया का प्रभाव बतलाया है। भौतिकतावादी महामाया के द्वारा मुग्ध हो जाते हैं। भौतिकतावादियों के लिए भगवान की महामाया कार्य करती है, उनके ज्ञान को ढकती जिससे वो भगवान से और दूर जाएंगे, है ना। किंतु भक्तगण दिव्य शक्ति की व्यवस्था के अंतर्गत योग माया के द्वारा मुग्ध होते हैं। फिर भागवत दस आठ चौवालीस में वर्णन आता है कि माता यशोदा को श्री कृष्ण के मुख में जो संपूर्ण विश्व का दर्शन हुआ था उसे वे तुरंत भूल गईं तथा उन्होंने श्री कृष्ण को अपना पुत्र समझकर अपनी गोद में ले लिया और अपने पुत्र के प्रति पहले की तरह स्नेह से भर गईं। ये समझने की बात है कि जिस समय भक्तों के ज्ञान को योग माया ढकती है तथा जिस समय भक्तगण श्री कृष्ण के प्रति ईश्वर भाव को भूल जाते हैं, उस समय वे श्री कृष्ण के अधिक निकट आते हैं, अपना पुत्र अथवा मित्र बन मानकर उनकी सेवा करते हैं। ये अत्यंत सौभाग्य की स्थिति है। परंतु जिस समय यही योग माया अभक्तों के ज्ञान को ढकती है तथा जिस समय अभक्तगण श्री कृष्ण के प्रति ईश्वर भाव से रहित हो जाते हैं, उस समय वे श्री कृष्ण से दूर हो जाते हैं। हुँ? अरे ये तो भगवान है नहीं, ये क्या भगवान है, हुँ? ये भगवान नहीं है, है? तो छोड़ो, हाँ, हमें क्या ज़रूरत है इनकी सेवा करने की, हुँ? ये तो सामान्य हाँ, मनुष्य हैं। उस समय यही योग माया महामाया कहलाती है तथा यह भक्तों की को दुर्भाग्य की स्थिति में डाल देती है। तो यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि वे योग माया के ढके होने के कारण ना तो भक्तों के अंदर अपने प्रति ईश्वर भाव उत्पन्न होने देते हैं और न ही भक्तों के अंदर ईश्वर भाव उत्पन्न होने देते हैं। परंतु भक्तों के लिए ये स्थिति अत्यंत सौभाग्यपूर्ण है, जबकि अभक्तों के लिए ये स्थिति अत्यंत दुर्भाग्यपूर्ण है। अब यहाँ पर प्रश्न उठता है कि भक्तों को ऐसी दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति क्यों प्राप्त होती है न? एक प्रश्न है, अब भक्तों को दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति क्यों प्राप्त होती है? इस प्रश्न का उत्तर यही है कि जो लोग अपने आप को स्वतंत्र समझना चाहते हैं तथा ईश्वर को भूलना चाहते हैं, उनके लिए श्री कृष्ण की महामाया ही ऐसी व्यवस्था करती है।
यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि ऐसा मूढ़ व्यक्ति श्री कृष्ण को जन्मा तथा विनाशी नहीं समझ पाता है। यद्यपि श्री कृष्ण की योग माया भक्तों के भी ज्ञान को ढकती है तथा भक्त लोग भी श्री कृष्ण को जन्मा तथा अविनाशी नहीं समझ पाते हैं, परंतु श्री कृष्ण ऐसे भक्तों के लिए मूढ़ शब्द का प्रयोग नहीं कर रहे हैं, भक्तों के लिए नहीं कर रहे हैं मूढ़ शब्द का प्रयोग, क्योंकि ऐसे भक्त श्री कृष्ण के प्रति ईश्वर भाव से रहित होकर श्री कृष्ण के साथ अपना घनिष्ठ संबंध स्थापित करते हैं। इसके अतिरिक्त एक दूसरी बात यह भी है कि ऐसे भक्तों को समय समय पर श्री कृष्ण की महिमा का ज्ञान प्राप्त होता रहता है। इसलिए ना तो ऐसे भक्तों को मूढ़ ही कहा जाता है तथा ना ही भक्तों की ऐसी स्थिति को अज्ञान ही कहा जाता है। इस श्लोक के तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद लिखते हैं, ये तर्क दिया जा सकता है कि जब श्री कृष्ण इस पृथ्वी पर विद्यमान थे और सबों के लिए दृश्य थे तो अब वे सबों के समक्ष क्यों नहीं प्रकट होते, किंतु वास्तव में वे हर एक के समक्ष प्रकट नहीं थे। जब श्री कृष्ण विद्यमान थे तो न भगवान के रूप में समझने वाले व्यक्ति थोड़े ही थे। यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि ऐसे मूढ़ श्री कृष्ण को अविनाशी नहीं समझते हैं तथा इस, तथा इस प्रकार वे उन्हें नष्ट करने का प्रयास करते हैं। असुर लोग क्या सोचते हैं, इनको हम मार सकते हैं, इसको इनका हम वध कर सकते हैं कृष्ण का। इस प्रकार से जो है वो उनके दिमाग में ये बात आती है, है ना। जिस समय श्री कृष्ण छह दिनों के बालक थे उस समय पूतना ने अपने स्तनों में ये सोचकर घातक विष लगाया था कि इस विष का श्री कृष्ण के मुख से स्पर्श होते ही श्री कृष्ण की मृत्यु हो जाएगी, है ना। अभक्त है, इसलिए वो सोच रही, पूतना सोच रही है कि अगर इतना खतरनाक जहर मैंने जो स्तन में लगाया है और उसके मुंह में जाएगा तो मर जाएगा, कृष्ण मर जाएंगे। वह सोच रही, जबकि उसके पास कितनी विद्या है, है? वो विद्या हमारे पास नहीं है। उसके पास कैसी विद्या है कि उसका शरीर तो बहुत बड़ा था, लेकिन उस अपनी उस विद्या के द्वारा शरीर को बड़ा सुंदर बना लिया और छोटा शरीर बना लिया। ऐसी विद्या है हमारे पास तो नहीं है। हुँ? अगर हम चाहें अपना छोटा शरीर बनाएं तो छोटा शरीर हम तो नहीं बना सकते, हमारे पास ऐसी विद्या नहीं है। लेकिन उसके पास ऐसी विद्या थी। लेकिन जब कृष्ण ने उसके स्तन को मतलब ऐसे चूसा कि प्राण भी निकलने लगे, तो उसकी वो विद्या अब काम नहीं कर रही थी, तो उसका शरीर, असली शरीर प्रकट हो गया। और असली शरीर कितना बड़ा था? अठारह किलोमीटर।
इतना बड़ा शरीर था, अट्ठारह किलोमीटर का शरीर था पूतना का। है? तो फिर उसकी जो शक्ति थी, जिस शक्ति से उसने अपने शरीर को छोटा बनाया था, वो शक्ति अब काम नहीं कर रही, क्योंकि प्राण निकल रहे हैं, तो वो शक्ति कैसे काम करेगी, वो विद्या अब काम नहीं कर रही, तो असली शरीर प्रकट हो गया। अट्ठारह किलोमीटर का शरीर, इतना बड़ा शरीर, और अट्ठारह किलोमीटर के शरीर को उसने कितना छोटा बना लिया था, हमारे आप जैसा शरीर बना लिया था। हाँ? और कृष्ण को स्तन पिला रही थी कि कृष्ण को मैं मार डालूं, अपना स्तन पिला करके, और स्तन में जहर जो लगा हुआ है उससे कृष्ण को मार डालूंगी। तो इतनी विद्या है लेकिन भक्ति नहीं है, तो कृष्ण को नहीं समझ पाई। और कृष्ण को उसने अपनी गोद में ऐसे उठाया जैसे कोई आ, गलती से सांप को रस्सी समझ के उठा ले। सांप को आप रस्सी समझ के उठा लोगे तो क्या होगा? बहुत खतरनाक। कृष्ण बहुत खतरनाक है, वो भी खतरनाक है। तो उसने जो है जैसे अपने अपना कपट, वो जैसे आ, कपट कर रही है तो कृष्ण भी कपट कर रहे हैं। और वो सोच रही है कि कृष्ण मेरे कपट को नहीं समझ पा रहे हैं, जबकि वो कृष्ण के कपट को नहीं समझ पा रही। कृष्ण उसके कपट को जानते हैं कि इस इसके अंदर कपट है, यानी कि कृष्ण जो कपट कर रहे हैं वो इस, वो नहीं समझ पा रही है कृष्ण के कपट को। तो जो भक्त हैं वो समझते हैं, हा? तो यहाँ बताया, अतः श्री कृष्ण को मार डालने के प्रयास में उसी की मृत्यु हो गई। फिर जिस समय श्री कृष्ण एक वर्ष के बालक थे उस समय तृणावर्त ने सोचा था कि श्री कृष्ण को आकाश में बहुत ऊपर ले जाकर गिरा देगा तो कृष्ण की मृत्यु हो जाएगी, फिर क्या बचेगा। इतना छोटा सा बच्चा है, आकाश में हजारों किलोमीटर ऊपर ले जा करके गिरा दूंगा तो फिर क्या बचेगा, मर जाएगा, है ना। तो तृणावर्त कृष्ण को हजारों किलोमीटर ऊपर ले गया था। परंतु श्री कृष्ण अविनाशी हैं, अतः श्री कृष्ण को मार डालने के प्रयास में उसी की मृत्यु हो गई। अब उसके अंदर भी विद्या थी, कितनी विद्या थी कि उसने इतना बड़ा बवंडर पैदा कर दिया कि पूरे ब्रज में धूल धूल हो गई कि किसी को भी अपने सामने भी ना दिखाई दे कि क्या है।
इतना अंधकार पैदा कर दिया धूल से। हैं, वो विद्या हमारे पास है क्या? हमारे पास तो नहीं है वैसी विद्या। तृणावर्त के अंदर ऐसी विद्या थी, लेकिन वो भक्त नहीं है, इसलिए कृष्ण को नहीं जान सकता कि कृष्ण कौन है। वो सोचता है कि मार डालूंगा, कृष्ण को मार डालूंगा। और कृष्ण हाँ, कृष्ण भी जो है आ, कपट करते हैं, तो कृष्ण को उसने जो है उड़ा दिया, ऊपर उड़ा लिया। और कृष्ण माता यशोदा यशोदा की गोद में थे, तो माता यशोदा संकट में ना पड़े इसलिए कृष्ण ने अपने शरीर को भारी कर दिया, तो माता यशोदा ने जमीन में बिठा दिया कृष्ण को। और सोच रही कि बालक इतना भारी कैसे हो गया। अब किसी को बताती नहीं माता, बालक अगर भारी हो तो माता किसी को नहीं बताती। सोच रही भारी कैसे हो गया, है ना। तो वो जो है थोड़ा चिंता कर रही है। और कृष्ण भारी इसलिए हो गए थे कि माता उतार दे ताकि माता संकट में ना पड़े, है ना। और वे खुद अकेले निपटना चाहते हैं उस असुर से। और फिर जब असुर ने उड़ाया तो कृष्ण हल्के हो गए, और जब कृष्ण हल्के हो गए तो बहुत ऊपर ले गया, बहुत ऊपर ले गया। और जब उसने गिराना चाहा ऊपर से कृष्ण को, तो कृष्ण ने उसको उसका गला पकड़ लिया, गला पकड़ लिया। और कृष्ण इतने भारी हो गए कि अब वो जो है ऊपर जा नहीं सकता, इतने भारी हो गए। अब वो सोचता है कि मैं छुड़ा लूँ, अपना गला छुड़ा लूँ, ये तो कितना भारी, हाँ कितना भारी हो गया है, पहाड़ की तरह भारी हो गया है, तो गला नहीं छुड़ा पाया। और अब नीचे आ रहा है। अब जब नीचे गिर रहा है तो कृष्ण नीचे और ऊपर वो है, कृष्ण बहुत भारी हैं तो कृष्ण नीचे है, ऊपर वो है, और गिरेगा तो कृष्ण नीचे गिरेंगे, उसके कृष्ण के ऊपर वो गिरेगा। तो उस समय बीच में ही कृष्ण क्या हो गए, हल्के हो गए। अब हल्के हो गए और वो वो भारी हो गया, तो नीचे वो आ गया और कृष्ण ऊपर आ गए। क्योंकि कृष्ण चाहते हैं कि जब गिरेगा जमीन में तो ये नीचे गिरे और मैं ऊपर गिरूं। हाँ, तो जब ऊपर था तो कृष्ण भारी हो गए, हाँ, तो नीचे तो कृष्ण नीचे थे और वो ऊपर था। जैसे ही जमीन हाँ, के निकट आए तो कृष्ण हल्के हो गए, वो भारी हो गया, तो वो नीचे हो गया, कृष्ण ऊपर हो गए। तो वो गिरा नीचे, उसकी हड्डी पसली टूट गई और कृष्ण जो है सुरक्षित उसके ऊपर खेल रहे हैं आराम से। <laughs> तो हुआ क्या कि वो गर्दन पकड़े था तो हाँ, वो उसकी पीठ ऊपर थी और पेट नीचे था और कृष्ण पकड़े थे उसके। लेकिन जैसे ही कृष्ण हल्के हुए तो क्या हो गया, उल्टा हो गया, उल्टा हो गया। अब पीठ नीचे हुई और पेट ऊपर हुआ और कृष्ण ऊपर हो गए, कृष्ण हल्के हो गए।
और जब गिरा नीचे तो पीठ के बल गिरा और कृष्ण उसके छाती में अपना सुरक्षित खेल रहे हैं, है ना। तो कोई नहीं जान सकता, जो भक्ति के बिना कोई नहीं जान सकता कि कृष्ण अजन्मा है और अविनाशी है। फिर जिस समय श्री कृष्ण ब्रज में बालकों के साथ खेल रहे थे, उस समय बकासुर ने सोचा कि वो श्री कृष्ण को अपनी चोंच के द्वारा निगल जाएगा तो श्री कृष्ण की मृत्यु हो जाएगी। बकासुर ने सोचा कौन बचेगा, बगुले की चोंच के अंदर कोई आ जाए कौन बचेगा, है ना। परंतु श्री कृष्ण अविनाशी हैं, अतः श्री कृष्ण को मार डालने के प्रयास में उसी की मृत्यु हो गई। फिर जिस समय श्री कृष्ण पाँच वर्ष के बालक थे, उस समय अघासुर ने सोचा था कि यदि श्री कृष्ण उसके पेट में चले जाएंगे तो उसके पेट में स्थित जठर अग्नि के द्वारा श्री कृष्ण की मृत्यु हो जाएगी। बड़ा भारी अजगर है, बारह किलोमीटर का अजगर, बारह किलोमीटर का अजगर है, और उसके पेट में चला जाए कोई तो फिर कौन बचेगा? जठर अग्नि आग है, जल जाएगा, पच जाएगा, है ना। तो कृष्ण को उसने अपने मुंह में डाल लिया। परंतु श्री कृष्ण विनाशी हैं, अतः श्री कृष्ण को मार डालने के प्रयास में उसी की मृत्यु हो गई, है ना। तो इस तरह से हमने कुछ चर्चा की है। अभी हमारे पास कुछ समय है, तो आप लोगों की ओर से कोई प्रश्न है या कोई चर्चा, या मैं प्रश्न करूं? हाँ जी, ये चालू कर दिया।
HareKrishna प्रभु। प्रभु जैसे कि इसमें बताया गया है कि सभी लोग भगवान को नहीं जान पाए जब वो थे, तो उन्हें उसका फल तो मिला होगा ना कि जैसे भगवान उनके साथ में पृथ्वी पर लीला कर रहे हैं, लेकिन वो भले ही उन्हें ना जान पाए, लेकिन भगवान के संग का फल तो उन्हें मिल, मिलेगा ना।
जो भगवान से शत्रुता करते हैं तो उनका भी लाभ है, उनका भी कल्याण है। जो शत्रुता करते वो भी उन उनका भी कल्याण होता है। लेकिन जो भक्ति से जो लाभ होता है तो वो लाभ नहीं होता है। जो असुर मारे जाते हैं भगवान के द्वारा तो उनको सायुज्य मुक्ति मिल जाती है, है? भगवान के शरीर में एक हो जाते हैं, लेकिन उनको वो प्रेम भक्ति नहीं प्राप्त होती, है ना। तो भगवान के साथ जो प्रेम का संबंध है वो मुक्ति से भी ऊपर है। मुक्ति मिल जाती है, मुक्ति भी बड़ी दुर्लभ होती है, मुक्ति आसानी से नहीं मिलती।
लेकिन
लेकिन मुक्ति भी अगर मिल जाती है, लेकिन वो भक्ति जो है मुक्ति से भी ऊपर है, जो भक्तों को प्राप्त होती है भक्ति, ठीक है ना। हाँ,
लेकिन प्रभु जो असुर भगवान की लीलाओं में प्रवेश पा रहे हैं, वो कोई नॉर्मली नॉर्मल असुर तो हो नहीं सकते, कोई नॉर्मल जीवात्मा तो हो नहीं सकती कि वो भगवान के साथ में संग में जा रही है। जैसे दुर्योधन है, शकुनी, कौरव है, जो भी हैं, तो वो कोई नॉर्मल पर्सन तो हो नहीं सकते कि भगवान का संग उन्हें ऐसे मिल गया।
वे भी भाग्यशाली हैं, क्योंकि वे असुर भी तपस्या तो करते ही हैं, तपस्या करते हैं और तपस्या के द्वारा बहुत सी शक्तियां प्राप्त करते हैं। तो उनके पास शक्तियां तो बहुत सी होती हैं, लेकिन आसुरी भाव होता है, आसुरी भाव होता है। अभी कैसे उनका सौभाग्य बन गया, कैसे किस प्रकार का सौभाग्य बन गया कि वे भगवान के हाथों मारे गए, उनको अच्छी गति मिल गई, है ना। तो किसी प्रकार से भी वो सौभाग्य तो उनको मिल जाता है। तो ये सौभाग्य की बात है, है ना। लेकिन हमें चाहिए कि हम भक्ति का अभ्यास करें। हमें भक्त बनने का प्रयास करना चाहिए कि हम भक्ति के द्वारा भगवान की सेवा करें, भगवान को प्रसन्न करें और अच्छे संबंध बनाएं, तो वो ज़्यादा अच्छा है, ठीक है ना। और कोई प्रश्न?
Thank you Prabhu.
मैं प्रश्न करूं? किसी का प्रश्न है या मैं प्रश्न करूं? हम्म ठीक है, मैं प्रश्न कर रहा हूं। अच्छा, तो आज के श्लोक में जब भगवान कहते हैं कि मैं सबको प्रकाशित नहीं होता हूं, मैं योग माया के द्वारा ढका हूं, है ना। तो योग माया के द्वारा कृष्ण अगर ढके हुए हैं तो आ, इसका क्या मतलब है कि कृष्ण कहते हैं मैं सबको प्रकाशित नहीं होता हूं, मैं योग माया के द्वारा ढका हूं, इसका मतलब क्या है? कौन बताएगा? हाँ जी, आप बताइए।
तो जैसे कि भगवान बोल रहे हैं कि मैं मूढ़ लोगों के सामने प्रकाशित नहीं होता, योग माया के द्वारा ढके हुए हैं, तो वो मूर्खों के सामने जो अभक्त हैं उनके सामने प्रकट नहीं होते, उनके भक्त जो है वो उन्हें देख पाते हैं।
ठीक है, आप भी इतने ही हैं बस, और कोई?
योग माया शब्द, योग माया समावृत तीन शब्द का योग है। यह गीता को सर्वोच्च स्थान देता है सभी धर्मों और समावृत मतलब संपूर्ण संसार। तो योग माया से ढके हुए हैं तो अंतर्यामी अजन्मा अखंड संपूर्ण परम ब्रह्म है।
हरि बोल, हरि बोल, हरि बोल।
इसी।
ये अभी ये विषय नहीं है, अभी जो हमने बताया उसको, उस पर आप चर्चा करो, कोई दूसरी चर्चा नहीं करना है। अभी जो मैंने बताया है उस पर चर्चा करना है। हाँ, आप बताइए,
प्रभु जी, मेरे विचार से हमारे विचारों को इस प्रकार से ढक देते कि हमारी सोचने की क्षमता कम हो जाती है।
फिर से बोलो, क्या कह रहे हैं?
मेरा कहने का तात्पर्य है प्रभु जी कि हमारे विचारों को और हमारी सोचने की क्षमता को इस प्रकार ढक देते हैं, तो भगवान है इस बात को हम समझ ही नहीं पाते, सोच ही नहीं पाते।
और कोई? और कोई? भगवान ही कह रहे हैं कि मैं सबको जो है प्रकाशित नहीं होता हूँ, हाँ, योग माया के द्वारा ढका हूँ। इसका मतलब है भगवान मनुष्य लीला कर रहे हैं, तो मनुष्य लीला प्रकाशित कर रहे हैं, अपने को मनुष्य रूप में प्रकाशित कर रहे हैं। भगवान अपने को मनुष्य रूप में प्रकाशित कर रहे हैं। तो कोई अगर उनका आ, जो है वर्णन जाना, परिचय अगर जाना चाहेगा तो क्या परिचय है उनका कि भाई इनके इस माता के पुत्र हैं, इस पिता के पुत्र हैं, ये माता हैं, ये पिता हैं, यहाँ जन्म हुआ इनका, हाँ, यहाँ पढ़ाई लिखाई करी और ये है हाँ, योग्यता है, इतनी योग्यता है। मनुष्य का जो है जितना जितना परिचय है वो जो है भगवान अपना दिखाते हैं सब उन लोगों को। लेकिन हाँ, कोई नहीं जान पाता कि ये कौन है, अजन्मा और अविनाशी। तो मनुष्य के रूप में परिचय क्या है भाई, इस तारीख को इनका जन्म हुआ है ना, और इतनी उम्र हो गई है, हैं, और इसके बाद जो है मतलब क्या होगा, अंत में तो उम्र समाप्त होगी, है ना, इतनी उम्र हो गई है। तो इस तरह से लोग जो है मनुष्य रूप में जानते हैं। और ये जो भगवान योग माया से अपने को ढकते हैं तो दोनों के लिए है, भक्तों के लिए भी अपने को ढक देते हैं, लेकिन वो सौभाग्य है, भक्तों का सौभाग्य है। क्यों भक्तों के लिए क्यों सौभाग्य होता है? योग माया से भगवान अपने को ढक देते हैं और भक्तों को उनको ईश्वर नहीं जान पाते हैं, तो भक्तों का इसमें क्या सौभाग्य है?
भक्तों का प्रेम और बढ़ जाता है, उनको
हाँ, उनसे और प्रेम करते हैं कि वे हाँ मतलब भगवान को अपने पुत्र के रूप में, मित्र के रूप में, अपने पति के रूप में वो उनसे प्रेम करते हैं, है ना। लेकिन अब भक्तों के लिए ये दुर्भाग्य है। अब भक्तों के दुर्भाग्य क्यों है?
क्योंकि वे और उनसे दूर हो।
और दूर जाएंगे, हैं, ये तो हाँ ये तो मनुष्य है, हैं, इनकी हम क्यों पूजा करें, ये तो मनुष्य है, है ना।
इंसान समझते हैं।
और वो जो है ये सोचते हैं तो मरने वाले हैं और अगर मार दिया जाए तो हमारा इसमें कुछ लाभ होता है, तो लाभ उठा लो, मार डाल मार डालो और अपना कुछ लाभ उठा लो। तो ये सोचते हैं, इस तरह से सोचते हैं। धन्यवाद। ग्रंथराज श्रीमद् भगवद गीता की जय, श्रील प्रभुपाद की जय, राधा पार्थसारथी ललिता विशाखा गौर निताई, सीताराम लक्ष्मण हनुमान।